हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल। तो it was a good day for Indian football, ऐसा कह सकते हैं आप, क्योंकि जो A I F F ने कॉन्फ्रेंस अपनी करी और मीटिंग भी करी जो आप बोल सकते हैं, तो काफ़ी उसमें से पॉजिटिव चीज़ें हमको सुनने को मिली है, जो कि कहीं ना कहीं हर भारतीय football फ़ैन के लिए थोड़ी बहुत अच्छी बात है, और थोड़ी बहुत क्यों अच्छी ही बात है, यही कह सकता हूँ मैं। तो हम नज़र डालते हैं क्या क्या अच्छा होने वाला है अभी, मतलब आगे आने वाले टाइम में indianfootball में। तो जैसे कि आपको पता ही है कि ileague बहुत ही जल्दी चालू होने वाली है और उसके बारे में हम बातें बिल्कुल करेंगे, निश्चिंत रहिए, ठीक है। तो ileague का टेलीकास्ट का प्रॉब्लम चल रहा था, अभी उसके टेंडर वगैरह भी निकले थे कि भैया कौन ब्रॉडकास्टिंग वगैरह के राइट्स खरीदना चाहेगा। तो अब दो टीवी चैनल्स पे, मतलब पहले ileague के एक पे ही वांदे हो रहे थे टेलीकास्ट के, अभी दो दो चैनल जो है टेलीकास्ट करेंगे और स्ट्रीमिंग भी होगी, वो अलग है। तो एक तो यूरो स्पोर्ट्स पर आपको देखने को मिल सकता है ileague, और डी डी स्पोर्ट्स पर भी आपको ileague देखने को मिलेगा। ये बड़ा मेरे को बड़ा इससे मैं थोड़ा सा मतलब ना आश्चर्यचकित हो गया कि डी डी स्पोर्ट्स मतलब नेशनल टीवी हो गया ना, वो तो नेशनल टीवी हो गई, तो उस पर भी आपको ileague देखने को मिलेगा। अभी इसमें मैं बस यही चाहता हूं कि यूरो स्पोर्ट्स पे वो इंग्लिश में चलाएं, जो भी ileague की कमेंट्री करना है, जिनको भी उधर बिठालना है, लेकिन डी डी स्पोर्ट्स पे भैया हिंदी में कमेंट्री होना चाहिए। क्योंकि एक सीधी सी बात बता रहा हूं मैं अपना एक मैं एक एज अ फैन मैं जो बोलना चाहूंगा कि अगर हिंदी में कमेंट्री नहीं होती ना, मैं तो कनेक्ट ही नहीं होता गेम से, मतलब मजा ही नहीं आता, मुझे देखने का इच्छा नहीं होती, सीधी बात बता रहा हूँ। तो I S L जो हिंदी में होता है इसलिए मजा भी आता है, ठीक है। इंग्लिश में कर देंगे तो मेरा और मूड नहीं होगा देखने का। तो india टीम के मैच भी इंग्लिश में होते हैं। तो भैया क्रिकेट का मैच देखो आप, क्रिकेट का टिच हिंदी में चलता है। जब से मैं पैदा हुआ क्रिकेट का मैच देख रहा हूँ, आज तक मैंने कभी इंग्लिश में क्रिकेट का मैच देखा ही नहीं है, मतलब इंग्लिश कमेंट्री में, हमेशा हिंदी। तो वो है ना, इंसान अगर नया बंदा भी पहली बार मैच देखने बैठे तो उसको दिखता है तो वो कनेक्ट हो जाता है, अरे ये तो मेरा ही मैच है, मेरे ही कोई भाई लोग खेल रहे होंगे, हिंदी में आ, आ रही है ना आवाज़ तो। और इंग्लिश में चलता है तो समझ में तो कुछ आता नहीं है, मतलब समझ में आ जाता है, सबको आ जाता है, लेकिन मैं कनेक्ट होने की बात बोल रहा हूँ। जब हिंदी होती है ना तो इंसान यहाँ दिल पे आती है बात, और वो इंग्लिश आती है तो कान और सिर में जाती है बात, तो कोई मतलब की बात होती नहीं है, ठीक है। तो अब ये मेरी है बात, आप इस पर अपोजिट भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। ये मैं मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू जो था हिंदी को लेकर कि अगर देश में football अच्छे से पहुंचाना तो हिंदी कमेंट्री आपको मस्ट चाहिए, मस्ट, नहीं तो मजा नहीं आएगा लोगों को, लोग इंटरेस्ट नहीं लेते। तो दो चैनल मिल गए, डी डी स्पोर्ट्स और यूरो स्पोर्ट्स, और स्ट्रीमिंग जो होगी वो डिस्कवरी प्लस पे होगी। तो अगर जो कभी टीवी पे नहीं देख सकते, कहीं ट्रैवल कर रहे होंगे, कहीं इधर उधर जा रहे होंगे, कोई हॉस्टल में रहते हैं, कहीं कुछ बाहर रह के पढ़ रहे होंगे, तो अब टीवी नहीं होगी, तो आप मोबाइल में डिस्कवरी प्लस डाउनलोड करके उस पर भी आप देख सकते हैं, स्ट्रीमिंग भी हो रही है। तो ये जो है ना, ये लगा मुझे सही कि स्ट्रीमिंग भी है और टीवी पे भी है। तो ये है भैया कि अब हाँ थोड़ा सा प्रोफेशनलिज्म है और थोड़ा सा क्वालिटी भी मेंटेन करेंगे तो और अच्छी बात रहेगी, है ना। जो पिक्चर क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी है वो थोड़ी अच्छी रहना चाहिए। तो ये हो गई ileague की बात, और ileague के आगे भी हम बातें करते रहेंगे। इसके बाद बढ़ते हैं हम I W L पे। तो भैया I W L की भी पॉजिटिव न्यूज है। तो जो गर्ल्स है हमारी, उनके लिए भी थोड़ा सा अब ये लीग है और बेटर हो जाएगी। तो जनवरी पंद्रह से जो है I W L चालू होगा और अठारह टीम इसमें पार्टिसिपेट करेंगी। तो ये मेक श्योर किया गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा गेम हमारी गर्ल्स को खेलने को मिले, क्योंकि गर्ल्स की टीम भी काफ़ी अच्छी है हमारी सीनियर टीम, तो उनके लिए भी करना जरूरी है ना। ऐसा थोड़ी ना कि एक ही जगह पे बढ़ जाएंगे या मेंस ही मेंस में बढ़ गए, दोनों जगह बढ़ना है और दोनों की लीग को भी सुधारने की जरूरत है कि नहीं। तो I W L के लिए भी अच्छा है और I W L का तो आपको पता है, उसकी तो भैया टेलीकास्ट उसका भी यूरो स्पोर्ट पे हुआ था। तो I W L भी भैया जनवरी पंद्रह से चालू हो जाएगा अठारह टीम के साथ। तो गर्ल्स फुटबॉलर जो है हमारी और गर्ल्स footballfans, तो उनके लिए भी अच्छी बात हो गई। अब एक और चिंता का विषय चल रहा था सेकंड डिवीजन ileague का क्या होगा। तो सेकंड डिवीजन ileague भी आने वाली है बहुत जल्द, ठीक है। अभी उसका अनाउंसमेंट नहीं हुआ कब से आएगी, लेकिन आएगी। और इसमें ऐसा कुछ स्ट्रक्चर लाया गया है कि देखिए जो स्टेट जहां जहां पर स्टेट लीग हो गई है तो वहां के जो विनर्स है वो सेकंड डिवीजन ileague में आ गए, और जहां जहां स्टेट लीग नहीं हुई है वहां का स्टेट एसोसिएशन जो है वहां के क्लब्स को नॉमिनेट करेगा, फिर वो क्वालिफिकेशन राउंड खेलेंगे और फिर जो है वो लीग के लिए क्वालिफाई करेंगे। और जो I S L की रिजर्व टीम्स है वो जोनल क्वालिफिकेशन राउंड्स खेलेगी और वहां से उनको मेन लीग में क्वालिफाई करना पड़ेगा। और इस तरीके से सेकंड डिवीजन जो है प्रॉपर एक लीग होगी, तो उसमें भी अब मजा आने वाला है। तो अभी जो है थोड़ा सा सिस्टम हमको दिख रहा है कि कुछ अच्छा होगा, तो I hope कि जैसा दिख रहा है वैसा उसका एग्जीक्यूशन भी हो, जो बातें बोली जा रही है वैसे हमको दिखे भी, बस यही है। और बाकी तो indianfootball अब ऐसा लग रहा है भैया कि सही हाथों में है ना indianfootball, क्या बोलते हो। फिर इसके बाद अंतिम बात की यूथ लीग का क्या। देखिए अभी एलिट यूथ लीग का तो अनाउंसमेंट किया था कि भैया दिसंबर से जो एलिट यूथ लीग का कुछ करने वाले हैं, लेकिन पहले जो AIFF की यूथ लीग्स होती थी उसका क्या, तो उसके ऊपर भी ऐसा बोला जा रहा है कि भैया नेक्स्ट सीजन से उसके ऊपर कुछ काम किया जाएगा। अभी रोड मैप में उसके बारे में चर्चा की जाएगी और नेक्स्ट सीजन से मे बी वो भी कराई जाएगी। तो देखते हैं कि किस तरीके से यूथ लीग का भी इंप्लीमेंटेशन होता है हमारे indianfootball में। और इसके बाद लास्ट में मैं बात करना चाहूंगा, अभी अभी आपने देखा कि उड़ीसा में एक खतरनाक टूर्नामेंट चालू है, बाजीराउत नेशनल कप। तो ये जो टूर्नामेंट है ये अभी भी चालू किया गया उड़ीसा में और आप देख सकते हैं इसकी स्ट्रीमिंग भी हो रही है यूट्यूब पर, और काफी जनता जो इसका रोमांच उठा रही है, लुत्फ उठा रही है और मजे से देख रही है, काफी क्राउड भी आ रहा है। तो बाजीराउत जो football टूर्नामेंट है ये एक्चुअली में एक ट्रिब्यूट है हमारे उस इंसान को, मतलब youngest freedom fighter of India, एक ऐसा क्रांतिकारी बारह साल का बच्चा जिसने अंग्रेजों से लोहा लिया था, अंग्रेजों को अपनी नाव में बिठाने से मना कर दिया था। तो अंग्रेज जो थे उन्होंने उनको गोली मार दी थी, तो मतलब बिल्कुल शर्म तो थी नहीं उनको। और ये सालों ने अंग्रेज चले गए लेकिन अंग्रेजी छोड़ गए, आज भी हम तो गुलामी है। तो बाकी ठीक है, हमारे जो अच्छे इंसान थे, एक बारह साल के बच्चे, मतलब क्रांतिकारी है, महान इंसान है वो तो, क्योंकि देश के लिए उन्होंने कुछ किया, तो उनके ऊपर ये टूर्नामेंट है जो कि अभी आजादी का अमृत महोत्सव भी चल रहा है, तो ऐसे क्रांतिकारी को एक ट्रिब्यूट देना तो बनता ही था। तो इस टूर्नामेंट में ileague क्लब्स और I S L reserve teams खेल रही है, तो काफी शानदार ये टूर्नामेंट चल रहा है। और I hope कि ये टूर्नामेंट जो है वहां उड़ीसा में थोड़ा सा football का एटमॉस्फेयर और क्रिएट करे। वैसे तो उड़ीसा में football बहुत है, लेकिन और बेहतर बनाए और लोगों को और जोड़े, और आने वाले टाइम में ये जो टूर्नामेंट है बहुत बड़े लेवल पे जाए, मैं यही कामना करता हूँ। तो आप भी इस पर आपकी राय जो शेयर कर सकते हैं कि आप बाजीराव टूर्नामेंट को एंजॉय कर रहे हैं कि नहीं, आप देख रहे हैं कि नहीं। स्ट्रीमिंग इसकी यूट्यूब पर आपको मिल सकती है, तो आप देख सकते हैं अगर आपका कोई फेवरेट क्लब इसमें खेल रहा हो, या आप ऐसे football देखने के हिसाब से, सीखने के हिसाब से भी देखना चाहें, क्योंकि ऐसे टूर्नामेंट्स आपको लर्निंग में काम आते हैं कि indianfootball में कैसा गेम प्ले चल रहा है, कैसा गेम चल रहा है। तो अगर आप एक फुटबॉलर है तो आपके लिए थोड़ा सा हेल्पफुल ऐसे टूर्नामेंट्स होते हैं, तो आप देख सकते हैं। और बाकी जो aiff ने अनाउंसमेंट्स किए लीग्स को लेकर, टेलीकास्ट को लेकर, इससे आप कितने खुश हैं, आपको aiff के ये फैसले कितने अच्छे लगे, ये आप कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।